1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 33 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 33 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टॉक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों श्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करे दोनों में से किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करे निफ्टी 50 स्टॉक्स में इन्वेस्ट करे या FD में करे दोनों शेर के और निफ्टी के एन्वेलाइज रिटन परसंटेज हमने देखे वही रिटन परसंटेज अगर बविश्य में भी कंटिनी होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा आईए देखते हैं झाल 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 झाल